अगर आप चाहते हो लगवाने के लिए तो आप लगवा सकते हो भाई। इतना गाड़ी चल रहा है यहाँ पर, साला वीडियो भी बनाने नहीं देता है। जो होगा देखा जाएगा, टूटे उटेगा तो उतना कौन टेंशन लेता है, साला बाइक अच्छा लगना चाहिए। जब मेरा जोरा नहीं है तो इसका जोरा हम क्यों लें। मैं ब्रेक मारा, मैं और मेरा एक अंकल का बेटा है छोटा सा, दोनों मिलकर मैंने चैन स्पॉकेट वगैरह सब क्लीन किया है। तो वहाँ पे ये सब काम नहीं करवाना पड़ेगा क्योंकि पैसा बच जाए।
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got
Hey guys what's up and welcome back to R rider. और आज मैं हूँ अकेले क्योंकि आज रेहान नहीं है मेरे साथ, क्योंकि उसको एक ज़रूरी काम आ चुका था तो उसको जाना पड़ा वहाँ पे, तो मुझे अकेले आना पड़ा भाई। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि ये जो मेरा फ्रंट ब्रेक है, डिस्क ब्रेक आगे का, इसमें क्या था कि कभी कभी ये सही से काम नहीं कर रहा था। तो मैंने बहुत सारे सर्विस सेंटर में, कहीं लोकल शॉप पे भी मैंने दिखवाया था, तो उन्होंने बोला कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, इसका कोई उपाय नहीं है, इसको आपको चेंज ही करना पड़ेगा इस मास्टर सिलेंडर को। और मैंने एक सर्विस सेंटर में पता किया तो इस मास्टर सिलेंडर का और ये जो देख रहे हो आप, ये लीवर वगैरह ये सब साथ में ही आता है। तो इसका प्राइस उन्होंने बताया था भाई अट्ठारह सौ कुछ रुपये, यानी कि लगभग उन्नीस सौ, मान लो आप दो हज़ार रुपये। दो हज़ार इसमें लगाना मुझे सही नहीं लग रहा था यार अभी, क्योंकि अभी पैसा वैसा है नहीं। तो मैंने सोचा कि चलो कुछ लोकल शॉप पे ट्राई करते हैं, वहाँ अगर बना दे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और मैंने एक शॉप पे ट्राई किया, वो भाई क्या किए कि इसको खोल खाल के पता नहीं कैसे किए वो, लेकिन यार इसको बना दिए। अभी मैं आपको बैक लाइट भी जला के दिखा देता हूँ। फ्रंट ब्रेक जो दबाने के बाद जो बैक लाइट काम करता है वो सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ध्यान तो है नहीं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम तो होगा ही अकेले दिखाने में, लेकिन मैं ट्राई करता हूँ कि आपको दिख जाए। तो मैंने चाबी को ऑन कर दिया है और जैसा कि आप बैक लाइट देख सकते हो, अभी ये आधा जल रहा होगा और मैं इसको अब फ्रंट ब्रेक मारता हूँ तो देखो, तो आई होप आपको दिख रहा होगा कि मेरा ब्रेक मारने के बाद भी बैक लाइट जो है वो जल रहा है। लेकिन कभी-कभी होता क्या है ना कि ये थोड़ा सा कभी जाम हो जाता है, तो उसका भी सोल्यूशन आज हम करवा लेते हैं। तो मैंने फाइनली फ्लिपकार्ट से एक सामान मंगवाया है, बहुत ही बेहतरीन सामान है, उसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं, ऑलमोस्ट ढाई सौ के आसपास मुझे पड़ा था और बहुत ही काम का चीज़ है भाई। और मैं दिखाता हूँ कि वो क्या चीज़ है। तो मेरा झोला कहाँ है भाई, ये रहा मेरा झोला इधर, और इसमें मैं दिखा देता हूँ कि क्या है ये। हाँ तो अब देख लो कि वो क्या चीज़ है जो मैंने मंगवाया था फ्लिपकार्ट से। तो भाई ये है बाइकर्स गैलरी नाम का कोई कंपनी है, शायद किसी ने बनाया है। मैं इसका क्या करूंगा कि ये जो आप number plate देख रहे हो यहाँ पे, ये सर पे मुझे बहुत ही बेकार लगता है यार, लग रहा है कि माथा पे कुछ ऐसा चिपका दिए हुआ है। तो इसका यूज़ क्या करेंगे हम लोग कि ये लगेगा भाई यहाँ पे, ऐसे यहाँ पे टाइट हो जाएगा इस प्रकार से, और number plate जो है हमारा वो लगेगा यहाँ पे। मैंने यूट्यूब पे देखा था तो एक बंदा ने फिट किया था और अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा था ये लगवाने के बाद। और वही नहीं, उसके साथ साथ मैं कुछ और भी काम करवाने वाला हूँ बाइक में, क्योंकि अगर मैं जर्किन में या फिर किसी गड्ढे वगैरह में जाता हूँ तो यार थोड़ा सा खट खट करता है वो, ऐसे तो पता नहीं चल रहा है कि ढक है, लेकिन उसका काम तो यार इस बार करवाना है। और दूसरा चीज़ ये है कि मेरा जो लेफ्ट वाला सॉकर है, ये जो आप देख सकते हो, मैंने तो ये अभी क्लीन कर दिया है, ये यार लीक कर रहा है भाई।
राइट वाला तो ठीक है, लेकिन लेफ्ट वाला जो है वो लीक कर रहा है यार। एक बार मैं ना थोड़ा सा स्पीड में था और अचानक से एक गड्ढा आ चुका था बड़ा सा, तो उसको मैं छड़पा दिया था, तो मुझे लग रहा है कि उसी कारण से ये प्रॉब्लम आ रहा होगा। लेकिन इसका भी प्रॉब्लम मैं सॉल्व करवाऊंगा, हैंडल का प्रॉब्लम सॉल्व करवाऊंगा। और दूसरा चीज़ है जो आगे का पर्सन आप देख रहे हो, अरे यार पहले इसको जाने तो बहुत आवाज़ कर रहा है यार, ये इतना ज़्यादा गाड़ी वाड़ा चलने लगा है यहाँ पे। पहले तो ठीक था, पहले ज़्यादा गाड़ी नहीं आता था इधर, देख लो पूरा यार चलता रोड बन गया इधर। और आगे देखोगे तो आगे दो चार लड़के हैं वहाँ पे डांस वगैरह वीडियो का शूट कर रहे हैं वो सब। और भाई देखो वहाँ लड़का सब वीडियो बना रहा है डांस करके टिकटॉक के लिए यार, देखो कितना अच्छा बना रहा है। ओहो डांस अच्छा कर रहा है लेकिन वो तो ये समझो कि पूरा ये क्रिएटर पॉइंट है ये जगह जो आप देख रहे हो। जो भी प्रॉब्लम है बाइक में, वो जो चक्का है आगे उसका बॉल बेरिंग में भी मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, क्योंकि जब मैं गड्ढा वगैरह में जाता हूँ तो खट खट करता है। लेकिन वो प्रॉब्लम कहाँ से आ रहा है मुझे तो पता नहीं चला आज तक कि वो व्हील से आ रहा है या हैंडल से आ रहा है या फिर ये सॉकर जो लीक कर रहा है उसके कारण आ रहा है। लेकिन वो तीनों चीज़ का प्रॉब्लम जो है आज मैं कंप्लीट सॉल्व करवाऊंगा और अकेले जाना पड़ेगा क्योंकि रेहान तो है नहीं साथ में। और ये जो मैंने number plate वाला दिखाया था वो यहाँ पे हम लोग इंस्टॉल करेंगे। ये पर्सन हो जाएगा खाली, तो इसका बहुत ही बेस्ट यूज़ करेंगे हम लोग आगे नेक्स्ट वीडियो में जो मैं वीडियो लाऊंगा और उसमें कंप्लीट बताऊंगा कि क्या हम करने वाले हैं इस जगह पे। वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना। कुछ दिनों पहले बारिश आया था और अभी आप लोग गाड़ी का कंडीशन देख सकते हो, बहुत ही ज्यादा गंदा है भाई। तो सबसे पहले चलते हैं बाइक को थोड़ा सा धुलवा देते हैं, उसके बाद हम लोग चलते हैं उसी भैया के पास। और एक चीज और आप देख सकते हो कि ये है हमारा हैंडल लीवर, यहाँ लेफ्ट का, सॉरी राइट का, और ये है लेफ्ट का। ये हमने पिछली वीडियो में ट्राई किया था लगाने का, लेकिन लगा नहीं, इसलिए आज मैं अपने घर पे यार बहुत ही बारीकी से बहुत ही अच्छे से काम किया और देख दाख के ये मैंने किसी तरह जुगाड़ लगा के इसको टाइट कर दिया। लेफ्ट वाला तो लग गया था, लेकिन राइट वाले में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था, तो कुछ जुगाड़ वगैरह लगा के यहाँ पे ट्यूब का काट के हम लोगों ने लगाया। तो एक्सलेटर भी एकदम सही से काम कर रहा है, थोड़ा सा भी शर्ट वगैरह नहीं रहा है इसमें, तो ये भी बहुत ही अच्छा लग रहा है भाई। और number plate वहाँ लगाने के बाद लुक कैसा निकलेगा वो आप थोड़ा सा इंतजार करो, वीडियो के लास्ट में मैं पूरा दिखाऊंगा कि कैसा लगता है। बाइक में इंटरेस्ट रखते हो, कोई भी बाइक मॉडिफिकेशन अच्छा लगता है आपको, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं बाइक के रिलेटेड बहुत ही बेहतरीन वीडियोस लाता रहता हूँ। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और चलते हैं, सबसे पहले बाइक को धुलवा लेते हैं बढ़िया से। रेहान मेरे साथ रहता है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी रहता है और बेचारा बहुत ही मेहनत करता है मेरी वीडियो में, तो शॉर्ट आउट रेहान को भाई, थैंक यू ब्रो. वीडियो अगर देख रहे हो तो लाइक भी कर देना, तुम भी लाइक करना साले।
हाँ तो भाई लोग हम लोग पहुँच चुके हैं दुकान पे, लेकिन भैया तो दुकान बंद कर चुके हैं। यही दुकान है भैया का और ये रयान ऑटो नाम से दुकान है। लेकिन भाई यहाँ पे क्या है कि भैया बंद कर चुके हैं दुकान और कॉल मैं उनको कर रहा हूँ तो कॉल बिजी आ रहा है भाई। तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं कि हैंडल का देखा जाएगा बाद में, लेकिन मेरा जो सॉकर लीक कर रहा है, सॉकर तो आज ना कल बनवाना ही पड़ेगा। तो हम लोग पहले सॉकर का काम करवा लेते हैं और उसके बाद देखा जाएगा अगर हैंडल में प्रॉब्लम आया तो फिर बनवाएंगे, अगर ठीक हो गया तो कोई बात नहीं। अंदर में ही एक सॉकर का दुकान है जो सॉकर वगैरह बनाते हैं। दूसरा चीज़ रहा जो हमारा ये वाला पार्ट जो कि ये number plate लगाने के लिए जो हम लिए थे, अगर सेट हो गया तो करवा लेंगे, नहीं तो फिर इसका काम भी हम लोग करवाएंगे बाद में, तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। और भैया का दुकान अंदर में है। क्या नाम है भैया आपका दुकान का? सुपर सॉकर, जो कि अयान सॉरी रयान ऑटो जिसमें हम काम करवाने वाले थे उसी के अंदर में। तो अगर आप लोगों को करवाना हो तो यहाँ पे आ सकते हैं। और अभी आगे का व्हील को खोल दिए हैं भैया और अब निकलेगा आगे वाला सॉकर। आप अगर Muzaffarpur से हो, बिहार से हो, तो अमर सिनेमा रोड में भैया के पास आ सकते हो भाई। और अब हमारा सॉकर खुल चुका है और भैया ले जा रहे हैं अंदर में दुकान में। देखो कैसे खुला है भाई, एक साइड का पूरा निकल चुका है और अंदर ले जा रहे हैं भैया। और दिखाता हूँ मैं कि कैसे क्या काम होता है।
मैं तो एक छेद है।
तो एक एक छेद में ये वाला में कसा जाता है, नीचे वाला छोड़ देते हैं वैसे ही हो जाएगा। स्क्रू खाली हमको लग रहा है कहीं बड़ा लगाना होगा इसमें,
तो लगाना ही होगा।
यहाँ लगाना है वहाँ से खोल के। टेढ़ा हो गया है।
खुतबा कथी का हो रहा है रे?
हाँ तो दोस्तों ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ उस वीडियो के कल होके, यानी कि नेक्स्ट डे, क्योंकि यार कल पूरा रात हो चुका था और मैं अच्छे से दिखा भी नहीं पाया था आपको। और रिव्यू की बात करें कि मेरा जो सॉकर वाला जो काम था, जो खटखट कर रहा था और हैंडल का जो प्रॉब्लम था, वो सारा चीज़ सॉल्व हुआ या फिर नहीं हुआ। और दूसरा चीज़, मैंने जो ये number plate का position change करवाया है, यानी कि यहाँ से मैंने उठाकर यहाँ करवा लिया फ्रेम के साथ, तो इसका भी रिव्यू आपको देना था, तो इसका डिटेल मैं अभी बताऊंगा आपको। अभी मैं जा रहा था जॉब पे, लेकिन सोचा कि चलो पहले आपको बता देते हैं। जो मेरा प्रॉब्लम था ये सॉकर वाला, जब भी मैं गड्ढे में या फिर थोड़ा सा खराब रोड में जाता था तो खटखट खटखट का प्रॉब्लम आता था भाई। तो भाई सॉल्यूशन की बात करें तो भाई हंड्रेड में से एटी परसेंट सॉल्व हो चुका है, लेकिन बीस परसेंट अभी भी है। मैं एक टेस्ट दिखाता हूँ आपको। रेहान इसको जरा नचाओ तो चक्का को, आगे वाला को, और जो मैं ब्रेक मारूंगा ना उसके बाद देखना आपको क्या होता है। पहले से कम होता है, लेकिन एक बार चक्का नचाना, देखो देखो क्या होता है भाई। नचाता एक बार चक्का नचाता, मैं ब्रेक मारा, ये खट से आवाज़ जो आ रहा है ना भाई, ऐसा तो नहीं आना चाहिए। पहले भी ये आता था लेकिन पहले ज़्यादा आता था, और मुझे लग रहा है ये सॉकर के कारण आ रहा होगा, लेकिन सॉकर तो अभी फिक्स हो चुका है, तो सॉकर का अभी तो कोई बात है नहीं। लेकिन दूसरा चीज़ है भाई, ये हैंडल की वजह से भी हो सकता है। तो नेक्स्ट टाइम जब हम लोग जाएंगे मार्केट में तो उनसे बात करेंगे या फिर किसी और मिस्त्री से बात करेंगे और बोलेंगे भाई कि मेरा हैंडल वाला ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दो। तो कंक्लूजन यही है कि इस हंड्रेड में से एट्टी परसेंट मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, लेकिन ट्वेंटी परसेंट जो है वो मैं नेक्स्ट टाइम करवा लूँगा भाई। दूसरा चीज़, ये वाला पार्ट यानी कि हमारा number plate का पोजीशन चेंज, नंबर रीलोकेशन जो मैंने किया है। पहले नंबर यहाँ पे था भाई, सर के ऊपर में लगता था कि सर पे कुछ चिपका दिया है, कुछ नहीं बोलते हैं कि सर पे कुछ मेरा लिखा हुआ है क्या, तो वैसे ही कुछ लग रहा था यार यहाँ पे। लेकिन मैंने ये वाला जो फ्रेम लिया था ऑनलाइन से, और कल मार्केट में ही मैंने ये वाला number plate का कवर लिया। बात करें कि यहाँ पे लगवाने के बाद कोई प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो भाई प्रॉब्लम तो मुझे ऐसा कुछ दिखा नहीं, लेकिन ये वाला जो number plate का कवर है वो नीचे से थोड़ा ज़्यादा मोटा है, ठीक है, थोड़ा ज़्यादा चौड़ा है, तो उस कारण से क्या है कि मेरा पूरा मडगार्ड में सटा हुआ है भाई। मुझे लगा कि सटने से यहाँ पे स्क्रैच वगैरह आ सकता है, या फिर अगर गड्ढे में जाता तो ये फिर टूट वगैरह भी जाएगा कहीं, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। मैंने कल भी बाइक चलाया है और आज सुबह भी मैंने चलाया, थोड़ा सा रफ भी चलाया। अगर इस number plate को मैं यहाँ पे, ये वाला जो सॉकर का अंदर वाला पार्ट है, ठीक है, अगर यहाँ पे मैं लगा दूँ तो काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा था यार। सुबह में मैंने खोल के ट्राई किया तो ज़्यादा अच्छा लग रहा था। तो नेक्स्ट टाइम हम लोग ट्राई करेंगे कि इसको वहीं पे फिक्स करने का, जो होगा देखा जाएगा, टूटे उटेगा तो उतना कौन टेंशन लेता है, साला बाइक अच्छा लगना चाहिए। तो भाई मॉडिफिकेशंस कुछ छोटी छोटी है, अभी हम लोग छोटे छोटे से ट्राई कर रहे हैं, आगे तो बहुत सारा चीज़ करना है भाई। और यार प्राइस, प्राइस मैं बता देता हूँ, ये जो आपका number plate का कवर है इसका लिया भाई साहब ने अस्सी रुपये, एक दे नहीं रहे थे, दो बोल रहे थे लेने के लिए, जोड़ा ही आता है। हम बोले भाई जब मेरा जोड़ा नहीं है तो इसका जोड़ा हम क्यों लें, नहीं नहीं भाई क्यों लें, तो हमको एक ही चाहिए था भाई, हमको एक ही दो, दोनों का डेढ़ सौ बताए थे लेकिन अस्सी रुपये में एक दिए, तो ठीक है भाई अस्सी रुपये के लिए ठीक है, लेकिन थोड़ा सा चौला जो है ना वो हमको उतना अच्छा नहीं लग रहा है। मैं आपको बता दूं कि मैंने एक number plate क्यों लिया, तो उसका एक रीज़न है भाई, पीछे वाला number plate में लगा हुआ है रिपीट वाला, तो उसको फिर कटवाना पड़ता, उसके बाद उसमें स्क्रू वाला फिट करना पड़ता, तो इस कारण से हम लोग बोले कि भाई चलो पीछे रहने दो, क्योंकि आगे चल के हम लोग पीछे का पूरा टेल टाइडी हटाने ही वाले हैं। यही रीजन है कि मैंने एक number plate लिया जो कि कुछ इस प्रकार का लुक आ रहा है। और number plate जो फ्रेम लगा हुआ है, फ्रेम का मुझे दो सौ अस्सी रुपया पड़ा था, तो दो सौ अस्सी के लिए ठीक है, प्राइस के हिसाब से गुड क्वालिटी है भाई। और अगर आपके पास कोई सी भी बाइक है, अपाचे है या फिर कोई भी बाइक है, अगर आप चाहते हो लगवाने के लिए तो आप लगवा सकते हो भाई। इतना गाड़ी चल रहा है यहाँ पर, साला वीडियो भी बनाने नहीं देता है। अगर आपके पास कोई सी भी बाइक है, अपाचे हो या फिर कोई सी भी बाइक हो, अगर आप चाहते हो इस टाइप का लुक क्रिएट करने के लिए, number plate का पोजीशन चेंज करने के लिए, तो आप करवा सकते हो। और बेझिझक वहां से तो अच्छा ही लग रहा है भाई। तो इस दोनों का प्राइस लेके मुझे अस्सी और दो सौ अस्सी कितना होता है, तो मान लो कि आपका साढ़े तीन सौ में ये number plate पोजीशन वाला काम आपका हो जाएगा। और दूसरा जो मैंने काम कराया सौकर का, तो सौकर का उन्होंने लिया था ढाई सौ रुपये और उसमें भी वो बीस रुपये कम कर दिए थे, तो दो सौ तीस में यार सौकर बना दिया, और क्या चाहिए यार। और तो बात रही ये छोटी छोटी मॉडिफिकेशंस तो आम बात है, नॉर्मल है, लेकिन बड़ी बड़ी मॉडिफिकेशंस भी बहुत जल्दी आने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों लास्ट में मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आपको बाइक में इंटरेस्ट है, मॉडिफिकेशंस में इंटरेस्ट है, तो मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं बाइक के मॉडिफिकेशंस के वीडियो लाता रहता हूँ और जो भी प्रॉब्लम्स आती है मैं आपको सब शेयर करता हूँ। भाई आपके पास कोई भी बाइक है या फिर नहीं है, लेने वाले हो तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। और मिलती है हम लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए ride hard and ride safe. Okay, bye bye.